Hello friends, welcome to my YouTube channel awesome food. Friends, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी मटर की कचौड़ी। फ्रेंड्स, ये मटर की कचौड़ी बहुत ही आसानी से बन जाती है। चलिए देख लेते हैं इस चटपटी मटर की कचौड़ी के लिए क्या-क्या चीज़ें हमें चाहिए। चलिए सबसे पहले हम कचौड़ी का आटा लगा लेते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पे एक कप मैदा लिया हुआ है। आधा छोटा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे अजवाइन लिया है। आधा छोटा चम्मच से भी कम यहाँ पे नमक लिया हुआ है मैंने। दो टेबल स्पून के करीब ऑयल लिया है। ऑयल यहाँ पे इसलिए ज़रूरी है कि मटर की कचौड़ी को बहुत ही खस्ता बनाएगी ये। अब अच्छे से सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम यहाँ पे लिक्विड वार्म वाटर से इसको अच्छे से सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैं इसे ठंडे पानी से नहीं गूँथ रही हूँ, इसके लिए आप थोड़ा सा गुनगुना पानी ही यूज़ करें। इसे बहुत ही बढ़िया कचौड़ी बनती है, बहुत ही खस्ता रहती है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आप गूँथिए, एक साथ पानी नहीं डालना है। आप देख सकते हो ये हमारा सॉफ्ट आटा तैयार हो गया है। अब हम इसे लगभग ढककर आधा घंटा के लिए रख देंगे। अब हम एक ये नॉन स्टिक कढ़ाई ले रहे हैं, उसमें मैंने यहाँ पे दो टेबल स्पून के करीब मस्टर्ड ऑयल डाला हुआ है। आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने आधा छोटा चम्मच के करीब जीरा डाला है। जीरा हमारा चटकने लगे, फिर हम इसमें आधा छोटा चम्मच के करीब सौंफ डाल देंगे। सौंफ भी हमारी थोड़ी सी फ्राई हो जाए। फिर मैंने यहाँ पे क्रस्ट धनिया लिया हुआ है। ये मैंने होल धनिया को लेके, धनिया खड़ा धनिया को लेके कूट लिया है थोड़ा सा। एक लाल मिर्च डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच के करीब यहाँ पे मैं हींग डालूँगी। फ्रेंड्स, हींग इसमें ज़रूर डालिएगा क्योंकि मटर थोड़ा सा बादी होता है, तो उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए यहाँ पे हींग ज़रूरी है डालना। हमारे सारे मसाले अच्छे से थोड़े से फ्राई हो जाएं। फिर यहाँ पे मैंने एक कप बॉयल्ड मटर लिया है। मैंने मटर को पहले बॉयल कर लिया है, फिर मैं यूज़ कर रही हूँ इसको। अब हम इसे एक से दो मिनट तक ऐसे ही भूनेंगे। एक से दो मिनट हो गया है। अब हम पोटैटो मैशर से या भी कोई भी चीज़ से आप इसे मैश कर लीजिए। ये बॉयल्ड है तो ये बहुत आसान सी हो जाती है, मेहनत नहीं लगती। आप देख सकते हो कितने अच्छे से मैश हो गया है ये। अब हम इसमें अपने मसाले डालेंगे, जो हमें और मसाले इसमें ऐड करने हैं।
यहाँ पे मैं एक चम्मच बड़ा बेसन लूँगी। बेसन से इसका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच के करीब जीरा पाउडर लिया है। एक छोटा चम्मच के करीब यहाँ चाट मसाला मैं यूज़ कर रही हूँ। इससे बहुत चटपटा बनेगा। एक छोटा चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। हल्दी यहाँ पे मुझे बहुत थोड़ा लेना है बस कलर के लिए। नमक आप स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देख सकते हो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच के करीब गरम मसाला भी ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बगल में जो बेल आइकन आता है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। मेरे चैनल को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अब हम इसमें एक टेबल स्पून के करीब कसूरी मेथी हाथ से थोड़ी सी क्रश करके डाल देंगे। इसे हम लगभग दो से तीन मिनट तक भूनेंगे अच्छे से। आज को मैंने यहाँ पे मीडियम हाई आँच पे रखा हुआ है। आप देख सकते हो बढ़िया से भुन गया है। अब मैं इसमें एक टेबल स्पून के करीब हरा धनिया भी डाल दूँगी और इसे डाल के लगभग एक मिनट के लिए और भून लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बढ़िया से हो गया है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। आप देख सकते हो कितना बढ़िया हमारा मसाला बना हुआ है। सारा मसाला हमारा निकल गया है। अब हम इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे। एक कढ़ाई में हम कचौड़ी तलने के लिए तेल ले लेंगे। अब हमने जो आटा बना के रखा था, उसका आधा आटा पहले ले लेंगे और उससे हम लोइयाँ बना लेंगे। तो आटे में मैंने चार लोई तैयार की हैं। आप चाहो तो हाथ से बना सकते हो। मैं यहाँ पे थोड़ा सा पहले बेलन से बेल लूँगी, फिर हाथ फिर हाथ से इसे शेप दूँगी। आप देख सकते हो कितना बढ़िया हो गया। अब हम इसमें एक चम्मच के करीब मटर का फिलिंग लेंगे और इसे अच्छे से कवर कर देंगे आटे से।
जो आपका एक्स्ट्रा आटा हो उसे निकाल दीजिए अब। अब इसे हाथ से हम गोल गोल करके इसी तरह से सारी अपनी पूरी कचौरी की वो बना लेंगे लोई। ये देखिए मैंने यहाँ पे सात लोइयाँ तैयार कर ली हैं। आप चाहो तो इसे ऐसे तल सकते हो, पर मैं थोड़ा इसे बेल कर बड़ा करूँगी। अब एक एक करके अपनी सारी लोइयों को हम ऐसे बेल लेंगे। बस थोड़ा थोड़ा हमें बेलना है, बहुत बड़ा नहीं बनाना है। देखिए ऐसे ऐसे करके एक एक करके हम सारा बना लेंगे। सारी पूड़ियाँ हमारी बन गई हैं कचौरियाँ। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। पहले चेक कर लेते हैं तेल हमारा गर्म हो गया है। तेल आप देख सकते हो बढ़िया से गर्म हो गया है। बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं। तेल को हमने मीडियम पे गर्म कर लिया है। अब इसमें हम कचौरी डाल देंगे अपनी। इसको अगर बहुत तेज़ आँच होगी तो कचौरी डालते ही जल जाएगी और ये अच्छे से अंदर से पकेगी नहीं और ना ही क्रिस्पी होगी। तो आँच को हमने मीडियम ही रखना है। अब धीमी धीमी आँच पे हम इसे सेक लेंगे और जब तक बढ़िया ही गोल्डन फ्राई ना हो जाए तब तक इन्हें पका लेंगे अच्छे से। आप देख सकते हो कितनी बढ़िया से हमारी कचौरियाँ फूल गई हैं। अब हम इसे दोनों तरफ़ से पलट कर हम अच्छे से सेक लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा कलर आ गया है हमारी कचौरियों पे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारी सारी कचौरियाँ तैयार हैं तलकर। ये कितनी अच्छी लग रही हैं। आप इसे समो चटनी या फिर चाय के साथ किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching. Bye bye.